नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर।
आज हम बात करेंगे खाने में इस्तेमाल होने वाला रिफाइंड तेल के बारे में बात करेंगे। आधुनिक विज्ञान ने हमें तेल के नाम पर जहर खाने के लिए विवश कर दिया है।
आज रिफाइंड तेल बनाने के नाम पर हमारे स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। तेल के अंदर से महत्वपूर्ण घटक निकाल लिए जाते हैं, जैसे।
चिपचिपापन और गंध। चिपचिपापन निकल जाने के कारण वह तेल नहीं, तेल जैसा एक पदार्थ रह जाता है और उसके साथ उसके अंदर जो प्रोटीन वगैरह पाए जाते हैं वो भी वो निकाल लिए जाते हैं। रिफाइंड बनाने की इस प्रक्रिया के साथ इसमें कई प्रकार के रसायन मिलाए जाते हैं और कानून की मदद से इसमें पाल्म तेल भी मिलाकर बाज़ार में बेचा जा रहा है। और जब से हम ये तेल खा रहे हैं तब से हमारे अंदर रक्तचाप, ब्लड प्रेशर और अन्य कई प्रकार की बीमारियाँ उत्पन्न हो गई। और इस तेल में गैसोलीन, केरोसिन और हेक्सेन जैसे कई प्रकार के केमिकल इसमें मिलाए जाते हैं और 300 से 400 डिग्री तक इस तेल को उबाला जाता है। अब मेरी ये बात ही समझ में जब 300-400 डिग्री तक उबला हुआ तेल हम अगर खाएंगे तो क्या हमारे स्वास्थ्य के लिए सही है? अब अगर 300-400 डिग्री पे अगर तेल को उबाला जाता है तो उसके अंदर जो पाए जाने वाले इंग्रेडिएंट्स है, प्रोटीन वगैरह जो भी उसके अंदर पाया जाता है शरीर की ज़रूरत के लिए, क्या वो बच पाता है? वो नहीं बच पाता। और उस तेल को हम खाएंगे तो हमारे अंदर अनेक प्रकार की बीमारियाँ होगी। इस रिफाइंड तेल को लोगों के घरों में पहुंचाने में सबसे बड़ा हाथ जो है वो है टीवी एडवर्टाइजमेंट का। जब हम टीवी में ऐड देखते हैं तो हम खुश होते हैं कि बहुत अच्छी चीज़ होगी और अधिकतर डॉक्टर भी सजेशन करते हैं टीवी ऐड में, लेकिन ये नहीं पता कि वो हमारी सेहत के साथ कितना बड़ा खिलवाड़, क्योंकि उनको ऐड करने के पैसे मिलते हैं और पूरी दुनिया जानती है कि भारत सबसे बड़ा बाज़ार है और भारत के लोग पैसे के लिए कुछ भी कर सकते। इसलिए मेरा आपसे निवेदन है कि आप रिफाइंड तेल को अपने किचन से बाहर कर दें और बीमारी होने से बचें। अगर आप अपनी किचन से रिफाइंड तेल को बाहर करते हो तो आप कई प्रकार की बीमारियों से बच सकते हो। तो मेरा आपसे अनुरोध ही है कि आप इसको बिल्कुल समाप्त कर दें, बिल्कुल किचन में इसका यूज ना करें। दोस्तों, वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है यार, प्लीज़ यार लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें यार।